हेलो दोस्तों, आपका एक बार हमारे चैनल में फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज मैं आपको फिर कुछ अपडेट्स और कुछ न्यूज़ के बारे में बताना चाहूँगा। कुछ ऐसी कंपनियाँ हैं जिनके बारे में हमें कुछ न्यूज़ और कुछ अपडेट्स मिली हैं और तो हम उनको देखते हैं और देखते हैं कि क्या हमें उनको होल्ड करना चाहिए या सेल करना चाहिए या और बाय करना चाहिए, ठीक है। तो चलते हैं वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगर जो जो लोग मेरे वीडियो पर मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और हम वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं सबसे पहले वेदांता। वेदांता कंपनी है और इसने इंटरिम डिविडेंड की घोषणा की है। आप देख पा रहे हो मैं इसकी एनएसई की वेबसाइट पर हूँ और इस पर दिखा रहा है ये डिविडेंड, ये रहा इंटरिम डिविडेंड 9 मार्च 2022 एक्स डेट है इसका, ठीक है। 9 मार्च कॉरपोरेट एक्शन में आप देख पा रहे हो, कॉरपोरेट एक्शन में 9 मार्च को इंटरिम डिविडेंड की एक्स डेट है। तो लगभग आप 7 तारीख से पहले तक अगर इसको खरीदते हो तो आपको डिविडेंड मिल जाएगा, ठीक है। नहीं सॉरी, नौ, नौ डेट तक आप इसको खरीद सकते हो, ठीक है। और रिकॉर्ड डेट इसकी भी आगे होगी, शायद 11 तारीख होगी, ठीक है, जो अभी इसमें दी नहीं है, लेकिन नौ डेट, नौ तारीख तक आप इसको बाय कर सकते हो तो आपको डिविडेंड के लिए एलिजिबल हो जाओगे, ठीक है, आपको डिविडेंड मिल जाएगा, ठीक है। और हम बात करते हैं वेदांता के बारे में। वेदांता एक्चुअली करती क्या है तो मैं आपको बता दूं, वेदांता मेटल सेक्टर की बहुत ही दिग्गज कंपनी है। इसका मार्केट कैप देखोगे तो 1.5 लाख करोड़ के करीब है कम से कम, ठीक है। और 1 ईयर में अगर आप रिटर्न देखते हो तो बहुत ही अच्छा, काफ़ी अच्छा रिटर्न दे रखा है। ये दोस्तों, दोस्तों ये एक ऐसी कंपनी है जिसके अगर आप शेयर बाय करते हो तो आपको डिविडेंड ही बहुत ज़्यादा मिल जाता है, ठीक है। साल में 3-3 4-4 बार डिविडेंड देती है, बाकी रिटर्न तो अलग है, डिविडेंड की बात कर रहा हूँ मैं, 8-8 10-10 परसेंट का तो रिटर्न दे देती है। एफडी से बहुत ज़्यादा बेटर, एफडी से बहुत ज़्यादा रिटर्न, ध्यान रखना एफडी में कभी भी रिटर्न मिलता नहीं है, आप उसमें आपका पैसा उल्टा खाया जाता है, ठीक है, नेगेटिव में जाता है। तो इसमें 8-10 परसेंट का रिटर्न मिलता है। और बाकी रिटर्न की बात करें तो रिटर्न भी अच्छा दे रही है कंपनी, ठीक है। मैक्सिमम चार्ट देखते हैं तो मैक्सिमम चार्ट इसका काफ़ी अच्छा है। ये तो वोलेटाइजेशन चलता रहता है मार्केट में, गिरावट और उतार चढ़ाव, ठीक है। बाकी लॉन्ग टर्म में अगर आप देखोगे तो 11,326% का रिटर्न दे रखा है। 3 रुपये का शेयर चार सौ रुपये का हो गया, 3 रुपये का शेयर चार सौ रुपये का हो गया, ठीक है। तो ये था वेदांता की कहानी। अब इसके बारे में हम थोड़ा सा और बताते हैं, और कहाँ पर दे रखा है। Societe Generale sales Vedanta shares worth Rs 880 crore. तो उसने 880 करोड़ के शेयर्स बेचे हैं सोसाइटी जनरल सेल्स, ठीक है। तो ये सब चलता रहता है मार्केट में, कोई खरीद रहा है, कोई बेच रहा है, किसी ने बेचे किसी ने खरीदे, ठीक है। अच्छी कंपनी है, आपको पैनिक होने की जरूरत नहीं है। अगर किसी के पास शेयर है तो प्लीज़ होल्ड करके रखें लंबे समय के लिए, ठीक है। डिविडेंड मिलता रहेगा और शेयर भी अच्छा है और इन्वेस्टमेंट भी अगर आपने कर रखा है तो आपको आ, क्या बोलते हैं, रिटर्न भी काफ़ी अच्छा मिलता रहेगा, ठीक है। आपको पैनिक होने की कुछ भी जरूरत नहीं है, मार्केट वोलेटाइल है तो बना रहने दो, ठीक है। कंपनी क्वालिटी है, क्वालिटी, क्वालिटी है कंपनी में तो आपको डरना नहीं है, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट बात करते हैं इन्फोसिस।
जी हाँ दोस्तों, आईटी सेक्टर की दिग्गज कंपनी टीसीएस के बाद इन्फोसिस का नंबर आता है। मार्केट कैप की बात करें तो साढ़े सवा सात लाख का करोड़ का इसका मार्केट कैप है, ठीक है। और रिटर्न की बात करें तो उसने मैक्सिमम चार्ट देखते हैं तो बहुत ही अच्छा रिटर्न निकाल के दिया, शानदार रिटर्न, लगभग पंद्रह हज़ार परसेंट का बोल सकते हो, पंद्रह का नहीं है मुझे पता है, आप इसको पंद्रह हज़ार परसेंट का रिटर्न बोल सकते हो, ठीक है। दो हज़ार में कब आई थी, उन्नीस सौ निन्यानवे में आई थी ये, ग्यारह रुपये का शेयर आज आपको सत्रह सौ इक्कीस रुपये में मिल रहा है, क्योंकि गिरावट होगी तब उसके बावजूद, ठीक है। तो इसके बारे में क्या है, आईटी सेक्टर की कंपनी बहुत अच्छी है, किसी के पास शेयर है सबसे पहले तो आपको बेचना नहीं है, ठीक है, आपको होल्ड करके रखना है। बाकी मैं आपको एक बता दूँ, Infosys gain one one over one percent as IT major says over one million user on its reskilling platform. तो इसको हम थोड़ा अंदर जाके देखते हैं कि एक्चुअली ये है क्या, क्या कह रहा है, ठीक है। तो इन्फोसिस का क्या है, इन्फोसिस कंपनी का एक रीस्केलिंग प्रोग्राम है, इन्फोसिस गेन्स ओवर वन परसेंट, ठीक है। इसको थोड़ा नीचे देखते हैं हम। Share of Infosys gain over one percent in nearly trade Thursday as the IT heavyweight said it has taken on board over 1.2 million users on its digital reskilling program Springboard in only 100 days. तो मतलब टोटल अगर हम बात करें तो इसका एक रीस्केलिंग प्रोग्राम है जिसमें ये कंपनी जो है, जिसके पास कई कॉलेजेस हैं, कई इंस्टीट्यूशनल हैं, ठीक है। ऐसे आप देख सकते हो, Infosys Springboard has partner with over 700 educational institutions and educational departments of the state government of Karnataka, Maharashtra and Uttar Pradesh, ठीक है। तो मेन बात यह है कि कंपनी के पास इनके साथ एजुकेशनल जो इंस्टीट्यूशन है, कॉलेज हैं, उनके साथ पार्टनर्स है 700, कम से कम 700 के साथ, ठीक है। और उनके साथ करता क्या है, उनको रीस्केल करता है, उनको स्किल्स सिखाता है, ठीक है। रीस्केल प्रोग्राम है उसमें कुछ उनको कुछ सिखाता है, ठीक है। तो उसमें 100 दिन के अंदर इन्होंने 150 मिलियन यूजर को मतलब अचीव कर लिया है, ठीक है। और लेकिन ये 2025 तक इनका टारगेट है 10 मिलियन यूजर का टारगेट करने का, ठीक है। 2025 तक आप देख पा रहे हो उसमें, according to a statement by Infosys, the move will aid the company in making sustained progress on ESG commitment which include digital reskilling of 10 million people by 2025। तो मेन बात यह है कि 2025 तक इनका टारगेट है 10 मिलियन पीपल्स को रीस्किलिंग करके तैयार करना, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, बहुत ही अच्छा है कि कंपनी अपने आप को बिजनेस, अपने बिजनेस को ग्रो कर रही है और अपने आप को हर तरीके से एक्सपेंड कर रही है और अपने आप को मेटावर्स में तो एंटर कर ही चुकी है, ठीक है। तो जिनके पास डेफिनेटली जिसलिए शेयर है उसको होल्ड कर सकते हैं long for, for long term के लिए, ठीक है। अब हम बात करते हैं दोस्तों टाटा मोटर्स के बारे में। जी हाँ दोस्तों, टाटा मोटर्स अपने देश की बहुत ही अच्छी जानी मानी कंपनी है ऑटो सेक्टर की, और ये भी एक ऐसी कंपनी है जो अपने आप को बहुत ज़्यादा ग्रो कर रही है हर सेगमेंट में, ठीक है, अपने आप को हर तरीके से आगे बढ़ाने की कोशिश कर रही है। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं इसका buy Tata Motors target price of पाँच सौ पचहत्तर एम के ग्लोबल। एम के ग्लोबल एक ब्रोकरेज फर्म है जिसने उसका 10 घंटे पहले एक न्यूज़ आया जिसमें उसका टारगेट दिया हुआ पाँच सौ पचहत्तर का। कोई बड़ी बात नहीं है, गिरावट के बाद ये आ गया है, वरना ये शेयर भी पाँच सौ साढ़े पाँच सौ के ऊपर ही ट्रेड कर रहा होता। वन ईयर का अगर हम चार्ट देखते हैं तो आप देख पाओगे वन ईयर में इस कंपनी ने रिटर्न अच्छा दे रखा है, वो तो गिरावट के बाद ऐसा कुछ हो गया है, ठीक है, चालीस पचास परसेंट का रिटर्न दे रखा है। और हम देखते हैं मैक्सिमम इसने 530 तक तो ये वैसे ही पहुंच गया था, ठीक है। तो एम के ग्लोबल ने इसका टारगेट दिया है पाँच सौ पचहत्तर का, ठीक है। तो एक तो ये है इसके बारे में, तो इससे हम आपको कुछ नहीं करना है, ये एक न्यूज़ है जो मैंने आपको बता दी है कि एम के ग्लोबल ने इसका टारगेट ये दिया है। दूसरा मैं इसके बारे में आपको बता दूं, टाटा मोटर्स किधर गया, Tata Motors to open showroom in rural areas offer door step car buying, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा अंदर जाके देखेंगे कि एक्चुअली में ये कह क्या रहा है और क्या शोरूम है। तो हम नीचे स्क्रॉल करके चलते हैं और वहाँ पर देखते हैं। Tata Motors on Thursday said it is deploying over 100 mobile showrooms across the country as part of an initiative to offer doorstep car buying experience in the rural areas. The auto major has launched Anubhav, a showroom on wheels in line with its rural marketing strategy. तो मेन बात यह है कि रूरल मार्केटिंग स्ट्रेटजी मतलब जो ग्रामीण इलाके हैं वहाँ पर जा कर के ये बड़े शोरूम नहीं खोलेंगे, छोटे शोरूम खोलेंगे सौ पूरी इंडिया में। मोबाइल शोरूम आप उनको बोल सकते हो, छोटे शोरूम की, छोटे शोरूम का मतलब है कि मोबाइल शोरूम की तरह छोटा शोरूम, ठीक है। क्योंकि रूरल एरिया में बड़ा शोरूम खोलना बहुत ही एक्सपेंसिव होता है, इसलिए ये वहाँ पर छोटे शोरूम खोलेंगे ताकि वहाँ पर टाटा मोटर्स के शोरूम होंगे तो कंपनियों को पता रहेगा कि टाटा मोटर्स भी रूरल एरिया में जो लोग होते हैं उनको पता रहेगा कि टाटा मोटर्स भी कंपनी है और उसके पास भी ये ये प्रोडक्ट मिलते हैं, ये ये व्हीकल्स मिलते हैं। वहाँ पर जान पहचान कराई जाएगी, कैटलॉग वगैरह होगी, दिखाया जाएगा कि हमारी कंपनी में ये चीज़ है हमारे शोरूम में, ठीक है। आप ऑर्डर करते हो तो आपको फिर बुलाकर दे दी जाएगी, ठीक है। तो ये अच्छी पहल की है कंपनी ने, अपने आप को बड़े-बड़े महानगरों से लेकर के रूरल एरिया में ले जा रही है। तो मेन पर्पज़ ये है कि अपनी कंपनी के प्रोडक्ट को सेल्स बढ़ाने के लिए लोग जानेंगे जितना जितना जैसे मारुति सुजुकी सबकी उस पर रहती है मारुति, मारुति ब्रांड, ऐसे ही टाटा मोटर्स, ठीक है। तो मेन बात यह है कि उसने टारगेट किया है कि अपने कस्टमर बेस को बढ़ाने का टारगेट किया है, ठीक है, शोरूम खोल के रूरल एरिया में। तो काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है।
और ज़रूर जाननी चाहिए हमको, क्योंकि जिस कंपनी के शेयर हमारे पास हैं तो उनके बारे में हमें पता रहना चाहिए कंपनी क्या कर रही है, आखिर कुछ कर भी रही है या सो ही रही है। पता चला कि हम दस साल दस साल तक के लिए होल्ड करके बैठे और कंपनी कुछ कर ही नहीं रही, ठीक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो डेफिनेटली जिनको के पास ये शेयर है बाय, बाय करके होल्ड कर सकते हैं, और जिनके पास नहीं है वो गिरावट में इसमें कुछ क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, जो कि आपको देखने को मिल रहा है बारह परसेंट का डिस्काउंट है। आप इसको गिरावट नहीं बोलोगे, क्वालिटी क्वालिटी वाले शेयर में ये डिस्काउंट के तौर पर होता है इन्वेस्टर के लिए, ना कि गिरावट, ठीक है। तो कुछ क्वांटिटी आप अपने पोर्टफोलियो में डेफिनेटली ऐड कर सकते हो अभी इस टाइम पर, ठीक है दोस्तों। बाकी कोई भी शेयर बाय करने से पहले एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और अपने लेवल पर रिसर्च जरूर कर लिया करो प्लीज़, ठीक है। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो के लिए वीडियो में आज इतना ही था। जो लोग मेरे वीडियो पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि मुझे थोड़ा बहुत मोटिवेट मिले। और हाँ, कोई क्वेरी अगर हो तो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। थैंक यू दोस्तों।